उत्तरकाशी टनल हादसे में फंसे मजदूरों को निकालने के लिए लगातार सातवें दिन कोशिश जारी है। इसी रेस्क्यू ऑपरेशन में कई मुसीबतें आ रही है, कभी पहाड़ दरक रहे हैं तो कभी मशीन खराब हो जा रही है। वहीं अब इस हादसे को लेकर विपक्षी पार्टी कांग्रेस ने कई सवाल खड़े किए हैं। कांग्रेस इस टनल हादसे को लेकर राष्ट्रपति से हाई लेवल जांच की मांग कर रही है। उत्तरकाशी टनल हादसे को लेकर अब भाजपा के प्रदेश महामंत्री आदित्य कोठारी का बयान सामने आया है। आदित्य कोठारी का कहना है कि केंद्र सरकार और राज्य सरकार गंभीरता के साथ राहत और बचाव कार्य में लगी है और विशेषज्ञों की देखरेख में तकनीकी तौर पर छोटी टनल बनाने का काम चल रहा है। साथ ही कांग्रेस के सवालों को लेकर कहा कि कांग्रेस ओछी राजनीति कर रही है। देहरादून से ब्यूरो चीफ अवनीश गुप्ता की रिपोर्ट।
सिलक्यारा में जो हादसा हुआ है वो दुखद है। केंद्र सरकार और राज्य सरकार बहुत गंभीरता के साथ में राहत और बचाव कार्य में लगी हुई है। चूँकि पूरी तरह से वो टेक्निकल काम है, उसमें विशेषज्ञों की देखरेख में तकनीकी तौर पर उसमें ये एक वैकल्पिक छोटी टनल बनाने का काम चल रहा है। वो सभी को पता है, लगातार समाचार पत्रों के माध्यम से, मीडिया के माध्यम से सभी लोगों को उसकी जानकारी मिल रही है। कांग्रेस जो आरोप पर प्रत्यारोप करने का जो कर रही है, ये ओछी राजनीति है। आपदा के समय में, विपदा के समय में हम सबको मिलजुल करके उससे बचाव के तरीके ढूंढने चाहिए। और कांग्रेस आपदा में भी राजनीति करने का प्रयास कर रही है, जो निंदनीय है। और मुझे लगता है कि उत्तराखंड जैसा हमारा एक छोटा राज्य है, एक आदर्श राज्य है, इसमें वो एक माहौल को खराब करने का काम कर रहे हैं। आपदा के समय में हम सबको मिलजुल करके, एकजुट होकर के काम करना चाहिए। और कांग्रेस के पास अगर कोई उसका ऐसा कोई सुझाव है जिस सुझाव के आधार पर राहत और बचाव कार्य और अधिक तेजी से किए जा सकते हो, तो उनको ये सुझाव देने चाहिए, इस प्रकार कोई मार्ग सुझाना चाहिए। केवल आरोप प्रत्यारोप करने से राहत और बचाव के काम नहीं हो सकते।